हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। छियासठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा अन्य एग्जाम को ध्यान में रखते हुए घटना चक्र की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन को देखते हैं ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन। आज का टॉपिक है भारतीय अर्थव्यवस्था का स्वरूप। पहले हम लोग इसके नोट्स को देखते हैं। पहला है, अंग्रेजों से पूर्व भारतीय अर्थव्यवस्था की प्रकृति ग्रामीण थी तथा व्यवस्था अविकसित थी। नेक्स्ट है, गांव एक पृथक इकाई थी तथा व्यवसाय वंशानुगत था। यहाँ का प्रमुख व्यवसाय कृषि था, लेकिन उद्योग के क्षेत्र में यह उन्नत था। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखते हैं, भारत द्वारा उत्पादित रेशमी व सूती वस्त्र विश्व में उत्तम क्वालिटी के माने जाते थे। नेक्स्ट है, यहाँ संगमरमर का कार्य, नक्काशी का कार्य, सोने चांदी के आभूषण व पत्थर पर तराशी का कार्य बहुत ही उत्तम किस्म का होता था, अतः इनका निर्यात किया जाता था। नेक्स्ट है, निर्यात की वस्तुओं में नील, अफीम व मसाले भी शामिल थे। इस प्रकार सत्रहवीं व अठारहवीं शताब्दियों तक भारतीय अर्थव्यवस्था अपने परंपरागत स्वरूप में गतिमान रही। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अंग्रेजों ने भारत पर न केवल राज किया बल्कि इनको एक उपनिवेश बना दिया। अब हम लोग देखते हैं एक टर्म आया उपनिवेश। इसका अर्थ देखते हैं, इस देश को किस प्रकार की राजनीतिक स्वतंत्रता प्राप्त नहीं थी, इसकी आर्थिक गतिविधियों पर उनका सीधा नियंत्रण था। यही उपनिवेश का अर्थ है। टर्म को समझते चलेंगे क्योंकि एग्जाम में टर्म भी पूछ देता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, भारत पर अठारह से अठारह तक ईस्ट इंडिया कंपनी ने तथा इसके बाद अठारह से उन्नीस सौ सैंतालीस तक ब्रिटिश सरकार ने शासन किया। नेक्स्ट देखते हैं, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारतीय अर्थव्यवस्था पिछड़ी, अल्प विकसित, गतिहीन व सुस्त सुस्त अर्थव्यवस्था थी। नेक्स्ट देखते हैं, किसी भी देश का विकास उस देश की कृषि एवं उद्योगों पर आधारित होता है। कृषि के लिए शक्ति, साख, परिवहन आदि चाहिए तो उद्योगों के लिए मशीनरी, विपणन सुविधा, परिवहन, संदेशवाहक आदि। यदि कोई देश तेजी से विकास करना चाहता है तो उसे इस आधारभूत ढांचे में शक्ति, कोयला, तेल, सूर्य शक्ति, वायु आदि। दूसरा परिवहन, इसमें रेल, सड़कें, पोत व वायु परिवहन आदि है। संदेशवाहक, डाक तार, टेलीविज़न, रेडियो, बतार का तार आदि है। बैंक, वित्त व बीमा। विज्ञान, पांचवा है विज्ञान व तकनीक। छठा कुछ सामाजिक मद जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य आदि आते हैं। नेक्स्ट फैक्ट देखते हैं, स्वतंत्रता के समय उपरोक्त सभी आधारभूत ढांचे की कमी थी।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, स्वतंत्रता के समय भारतीय अर्थव्यवस्था ब्रिटेन की एक कॉलोनी के रूप में ले चुकी थी। कृषि उदास थी, किसान गरीब थे, कृषि उत्पादकता विश्व में सबसे कम थी, संगठित उद्योग क्षेत्र, उद्योग थोड़े थे लेकिन बड़े शहरों के केंद्रित थे, भारी आधारभूत उद्योग नहीं थे। नेक्स्ट देखते हैं, यद्यपि भारतीय अर्थव्यवस्था का एक पहलू जिसके अल्प विकसित स्वरूप का बोध कराता है, किंतु नियोजन काल की अवधि में भारतीय अर्थव्यवस्था के स्वरूप में मूलभूत परिवर्तन हुए, जिनके आधार पर भारतीय अर्थव्यवस्था को विकास उन्मुख कहा, विकासोन्मुख कहा जाता है, जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारत में आर्थिक नियोजन का विकास का आधार बनाया गया। नेक्स्ट देखते हैं, आर्थिक योजना, सभी योजनाओं का प्रमुख एवं मौलिक उद्देश्य देश में समन्वित एवं संतुलित विकास को प्रोत्साहित करना रहा है। नेक्स्ट है, नियोजन काल में कृषि, उद्योग, व्यापार सभी क्षेत्रों में विकास के लिए अनेक कार्यक्रम चलाए गए तथा भारत की गरीबी एवं बेरोजगारी की समस्या का समाधान करने का प्रयास किया गया। नेक्स्ट है, नियोजक, नियोजन काल में भारतीय अर्थव्यवस्था का संस्थागत ढांचा पर्याप्त रूप में विकसित हुआ है। बढ़ता सार्वजनिक विकास व्यय, बैंक एवं बीमा कंपनियों का राष्ट्रीयकरण, ग्रामीण विद्युतीकरण, सड़क व रोल रोल परिवहन का विकास, रेल परिवहन का विकास, कृषि का मशीनीकरण एवं हरित क्रांति, औद्योगिक विस्तार, बढ़ती शिक्षा एवं स्वास्थ्य सुविधाएँ आदि अनेक विकासोन्मुख घटक हैं। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय नियोजन अवधि में अर्थव्यवस्था के के प्रत्येक क्षेत्र में उत्पादन पर्याप्त विकास हुआ है। नेक्स्ट है, नियोजन काल में कृषि उत्पादन बढ़ा है, आधारभूत उद्योगों की स्थापना हुई है। नेक्स्ट है, लोहा, इस्पात, भारी इंजीनियरिंग, रसायन, उर्वरक आदि सभी उद्योगों का नियोजन काल में तीव्र विकास हुआ है, जिससे भारत का आयात कम हुआ है, विदेशी निर्भरता में कमी आई है। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय नियोजन में मौलिक उद्देश्यों में समाजवादी अर्थव्यवस्था की झलक मिलती है। समाज में व्यापक आर्थिक विषमता एवं शोषण को समाप्त करने के लिए नियोजन काल में अनेक कदम उठाए गए हैं, जैसे जमींदारी उन्मूलन, भूमि पर कृषि को अधिकार दिलाना, बंधुआ प्रथा समाप्त करना, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों का विस्तार करना, बैंकों का राष्ट्रीयकरण करना, सहकारी आंदोलन का विकास, समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम लागू करना, किसानों की ऋण मुक्ति घोषणा आदि। नेक्स्ट है, उपयुक्त विकास मुख्य तत्वों के आधार पर कहा जा सकता है कि भारत यद्यपि अपनी विकसित अवस्था तक नहीं पहुँच पाया है, फिर भी भारतीय अर्थव्यवस्था एक विकासशील अर्थव्यवस्था है, जहाँ आर्थिक विकास के समन्वित एवं योजनाबद्ध प्रयास जारी हैं।
अब हम लोग देखते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन ताकि कोई कंफ्यूजन न रहे। पहला क्वेश्चन है, मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है, तो इसका आंसर होगा जहाँ राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक क्षेत्र के साथ साथ निजी क्षेत्र भी विद्यमान हो। इसकी व्याख्या देखें, भारतीय अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था का एक प्रमुख उदाहरण है। नेक्स्ट है, मिश्रित अर्थव्यवस्था का तात्पर्य है तो निजी एवं सार्वजनिक दोनों क्षेत्रों का विद्यमानता। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रमुख लक्षण है? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था। नेक्स्ट है, भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था आधारित है मिश्रित अर्थव्यवस्था पर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व। नेक्स्ट है, भारत का अर्थव्यवस्था है मिश्रित अर्थव्यवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस तरह की अर्थव्यवस्था है? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। यह क्वेश्चन तिरपनवीं से पचपनवीं बीपीएससी में आ चुका है, तो ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, यह सत्य होगा कि भारत को परिभाषित किया जाए तो इसका आंसर हो जाएगा एक श्रम अधिक वाली अधिक अर्थव्यवस्था के रूप में। इसकी व्याख्या देखें, भारत में जनसंख्या की अधिकता के कारण ही इसे श्रम अधिक वाली अर्थव्यवस्था के रूप में परिभाषित किया जाता है। नेक्स्ट है, भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता है, तो इसका आंसर हो जाएगा कृषि की प्रधानता, न्यून प्रति व्यक्ति आय, बृहद बेरोजगारी। इसकी व्याख्या है, उद्योग की प्रधानता विकसित अर्थव्यवस्था का भी लक्षण, चूँकि भारत की अर्थव्यवस्था विकासशील है अतः यह भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता नहीं है, जबकि शेष तीनों लक्षण भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता को बताते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देश में देश की वृद्धि में निम्न में से कौन सा अनार्थिक तत्व है? तो सामाजिक व्यवहार। इसकी व्याख्या देखें, आर्थिक विकास के निर्धारक तत्व, आर्थिक तत्व और अनार्थिक तत्व। आर्थिक तत्व में है प्राकृतिक संसाधन, श्रम शक्ति व जनसंख्या, पूंजी निर्माण, तकनीक व नवाचार, पूंजी उत्पाद अनुपात, संगठन। अनार्थिक तत्व में सामाजिक घटक, धार्मिक घटक, राजनीतिक घटक, अंतर्राष्ट्रीय घटक, वैज्ञानिक घटक। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है, तो ये विकासशील है। इसकी व्याख्या देखें, भारतीय अर्थव्यवस्था विकासशील अर्थव्यवस्था है। विकासशील अर्थव्यवस्था में उत्पादन का ढांचा, उत्पादन के स्वरूप व उत्पादित वस्तुओं में परिवर्तन होता है। सामाजिक संबंधों में भी विकास के साथ साथ परिवर्तन होता है। नेक्स्ट है, भारतीय अर्थव्यवस्था वर्णित की जा सकती है, तो हो जाएगा एक विकासशील अर्थव्यवस्था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, निम्न में से कौन आर्थिक सुधारों के द्वितीय प्रजनन में सरकार द्वारा चिन्हित किए गए हैं का भाग नहीं है। तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा सी, न्यायिक प्रणाली में सुधार। इसकी व्याख्या है, उपयुक्त विकल्पों में न्यायिक प्रणाली सुधार को छोड़कर बाकी सभी विकल्प सरकार द्वारा चिन्हित secondary second generation of economics reform के भाग है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, विकास का भारतीय मॉडल किसके हितों को सुरक्षा करता है? तो व्यक्ति और राज्य दोनों के। इसकी व्याख्या देखिए, भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था के स्वरूप को अपनाया गया है। मिश्रित अर्थव्यवस्था के तहत सार्वजनिक एवं निजी दोनों क्षेत्रों के देश के देश के विकास कार्यक्रमों में भागीदारी होती है। सार्वजनिक क्षेत्र का प्रशासन जहां राज्य करता है, वहीं निजी क्षेत्र का प्रशासन व्यक्ति के हाथ में होता है। इस प्रकार विकास का भारतीय मॉडल राज्य व व्यक्ति दोनों के हितों का रक्षा करता है। अतः सी सही है। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.